नमस्कार आप देखरी विडार 24 न्यूज मैं हूँ आपके साथ जैन शुरू करते दो पहर की दो बड़ी खबरों के साथ पहली बड़ी खबर राजदावी लखनों में एक वीडियो शोशल मीडिया पर वाइडल हुआ है जिसमें चार यूवक पुलिस कर्मी को बीट सरक पर दोड़ा दोड़ा का पीट रहे है वाइडल वीडियो में पुलिस कर्मी आगे आगे भाग रहा है तो वहीं कुछ यूवक उसके पीछ है इस दोड़ान एक यूवक पुलिस कर्मी का मोबाइल फोन भी सरक पर पटक देता है इस पूरे वाक वहां मौजूद की ये शक्स न दिखाई दिये जिस पर दिवान श्रीकान ने उन्हें रोक लिया और सरक पर हला करने से मना किया जिसके पाद चारों यूवक ने दीवान के बीच सरक दोड़ा दोड़ा कर धुनाई कर दी जिसका वीडियो शूशल मीडिया पर वाइडल हो रहा है वही एक शक्स ने बीच बचाव करते हुए पुलिस कर्मी श्रीकान को बचाने की कोशिश की जिसके कुछ देर बाद वार चारों लड़के वहां से चले गए इसके बाद दिवान के ठाना जाता चार यूवकों के खलाफ एफ आयार दर्श कर आए पुलिस ने दिवान की तहरीर पर मुकतमा दर्श कर लिया गया है पुलिस ने बताया वीडियो वारल होने के बाद यूवक की तलाश के लिए टीम लगा दी गई थी उनमें से एक यूवक सलेम पूर पतोड़ा डिवासी अनिल के रुप में पहचान हो गई है उनकी ग्रफतारी के ये पुलिस की टीम लगी हुई है इसके सा आप बीजेपी के निशाने पर तो आ गई है साथी लोग भी इसके लिए केजरिवाल के आलोचना कर रहे हैं इसकी कर्म में केजरिवाल के पुल्व साथी और कवी कुमार विश्वास ने आप पर निशाना साधा है कुमार विश्वास ने टूइट करके इशारही इशारह म में तो अकलेश, मंता, नितीश, आधा, दर्जन, दावेदार है बेरासिप परसेंट हिंदू वोट बैंक से आधा भी हंसा लो तो बाके अलब संख्या के दूत कार्णे में भी मोधी विरोध में मजबूरी में वोट देंगी ही दिल्ली के मुख मंति अर्विंद कृष्रिवाल ने बुदवार को प्रधान मंति नरेद्र मोधी में नोटों पर घंवान गनेश और देवी लक्ष्मी की तस्वीरे लगाने की अपील की है एक मीडिया ब्रीफिंग के दोरान उन्होंने कहा कि गनेश और लक्ष्मी की तस्वीरे कई नोटों पर मुद्रित की जा सकती है उन्होंने कहा कि इंडोनेशिया में एक मुस्लिम देश है वहां 85% मुस्लिम और केवल 2% हिंदू है लेकिन महा की करनसीब श्री गनेश जी की तस्वीर है मेरी प्रधान मंद्री जिसे अपील है कि नए छापने वाले नोटों पर माता लक्ष्मी और श्री गनेश जी की तस्वीर लगा जाए बाचपा ने किजरिवाल पर पिछली टिपन्यों को हवाला देते हुए दावा किया कि नोटों प्रभवान गनेश और देवे लक्ष्मी के फोटो की मान एक और बड़ा यूटन है बाचपा ने दावा किया है कि किजरिवाल धोन कर रहे है बाचपा प्रगता संबित पातरा ने कहा ये अर्विन किजरिवाल जी वही में रखती है जिन्हों ने विक्त वर्षों में कहा तकि जहां राम मंदिर बन रहा है वहां तो अस्पताल बनना चाहिए बता दे कि इस मामले पड़ा भी और विवाद बढ़ की सकता है क्यूंकि आपकी और से लगातार बीजेपी पर हमले जारी है और वो अपनी मान को लगातार दोडा रही है वहीं बीजेपी भी इस मामले में आपको छोड़ने से मूड में नहीं दिख रहा है और जोर शोर से पलेटवार कर रही है तमाम बड़ी ख़बर देखने के लिए देखते रहें गुडार 24 नियूज हम यह नहीं कहा रहें कि सारे नोट बदले जाएं लेकिन जितने फ्रेश नोट छपते हैं अभी जो नोट हैं वो as it is रहें लेकिन जो हर महीने फ्रेश नोट छपते हैं वो फ्रेश नोट के उपर यह शुरुआत की जा सकती है और धीरे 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 करते करते सर्कुलेशन में काफी मात्रा में यह वाले नए नोट आ जाएंगे इंडोनेशिया एक मुस्लिम कंट्री है 85% से जादा उनकी अबादी मुस्लिम है 2% से कम हिंदू है वाँ पे लेकिन उन्होंने भी अपने नोट के उपर गनेश जी की तस्वीर छापी हुई है तो मैं समझता हूँ कि यह एक बहुत एहम कदम है जो कि केंदर सरकार को उठाना चाहिए आज मैं आप सब लोगों के माध्यम से मीडिया के माध्यम से इस देश के 130 करोड लोगों की तरफ से केंदर सरकार से और माननिय प्रधानमंत्री जी से अपील करता हूँ कि भार्दे करेंसी के उपर लक्षमी जी की और गनेश जी की तस्वीर लगाई जाए आप सभी को दिपावली पर्व, भाईदूज, गोवर्धन पूजा सभी की बहुत बहुत शुबकामना है और यहां पाटी ओफिस में आपका अभिनंदन है यह हिंदी चल्चित्र में एक आवत है, एक गाना है क्या से क्या हो गया देखते देखते वाकर अगर अरविंद केजरिवाल जी की राजनीती को देखा जाए अरविंद केजरिवाल जी के पॉलिटिक्स को देखा जाए तो किस प्रकार से यूटर्न किया जाता है आज ही हमारे सामने पूर्ण तह उतर के आ रहा है आप सोचिए वही अरविंद केज दिवाल जो थोड़े दिन पहले प्रेस कॉन्फरेंस करके कह रहे थे कि अगर गलती से आपने दिवाली मना लिया तो आपको जेल में डाला जाएगा आज वो अचानक लक्ष्मी जी और गनेश जी के विशे में बोलते हुए पाए जा रहे है दिवाली लक्ष्मी जी और गनेश जी का परवे है और दिवाली मनाने पर जेल में डालने की धंकी देने वाला वेक्ती आज किस प्रकार का यूटर्न ले रहे हैं आज किस प्रकार का ढोंग कर रहे हैं यह भी हम देख रहे हैं यह अर्विन केश जिवाल जी वही वेक्ती हैं जिन्होंने विगत वर्षों में कहा था केज़िवाल जी कह रहे थे कि मैं तो किसी भी कीमत पे उस राम मंदिर में अराधना करने पूजा करने नहीं जाओंगा क्योंकि उस राम मंदिर में पूजा जो है वो भगवान प्राप्त नहीं करेंगे भगवान स्विकार नहीं करेंगे उन्होंने अपने दादी के विशय में भी कहा था कि दादी बहुत नराज थी कि वहाँ राम मंदिर बना था और आज आप सोचिए कि किस प्रकार से अरविंद केजरीवाल जी ने यूटर्न लिया है ये वही अरविंद केजरीवाल जी है जिनके बहुत सारे मीन जिनके बहुत सारे हिंदू विरोधी फोटो प्रसिद्ध है उनके ट्वीट में लक्ष्मी गनेश जी की पूजा कभी भी दीवाली के अवसर पर या वैसे भी स्वस्तिक चिन्ध के बिना पूर्ण नहीं होती है दीवाली में जब हम दीवाली मनाते हैं तो स्वस्तिक चिन्ध मनाते हैं स्वस्तिक चिन्ध को अंकित करते हैं तब जाके ये पूजा पूर्ण होती है इसी स्वस्तिक चिन्ध को जाडू से मारने का काम इसी स्वस्तिक चिन्ध के उपर जाडू चलाने का काम और स्वस्तिक चिन्न के उपर हसने का काम अर्विंद केजरिवाल जी ने ट्वीट के माध्यम से किया था वह ट्वीट भी आज जनता जनारदन के सामने मौजूद है पब्लिक डुमेन में हैं आज देखिए वही अर्विंद केजरिवाल जी आज भक्त बनने की कोशिश कर रहे है ये वही अर्विंद केजरिवाल जी है जिनके एक मंत्री राजेंद्र पाल गौतम जी ने आज से चंद हफतों पहले मा लक्ष्मी और गनेश जी के लिए जिस प्रकार की भद्धी बाते कही थी जिस प्रकार से हिंदू देवी देवताओं के खिलाफ कहा था उपहास किया था उन्हें गाली देने का काम किया था के जिवाल जी आज वो MLA आपके यहां अभी भी बने हुए आपने उन्हें पार्टी से बरकास्त नहीं किया है केवल और केवल दिखाने के लिए आपने मंत्रीपद से हटाया है आज भी वो आपके एक बड़े नेता है आज भी आपके पार्टी के MLA मा लक्ष्मी के खिलाफ और भगवान स्री गनेश के खिलाफ उन्होंने टिपपणी की थी इतना ही नहीं ताहीर हुसेन और ऐसे अनेकों नेता है अर्विंद केज्रिवाल जी की किटी में अर्विंद केज्रिवाल जी की पाटी में जिनके कारण 85 लोगों को मौत के घाट उतारा गया नौर्टीस्ट दिल्ली के धंगो किस परकार से हिंदों के उपal प्रहार किया जाये किस परकार उनके उपर पैट्रोल बम फेका जाये किस परकार उन्हें मारा जाये उनका नरसंगार हो इसके रचेता थे ताहिर हुसेन आज भी जेल के सलाकों के पीछे बंद है और अचानक अर्विन केजरिवाल यहाँ पर स्वांग रचाने का काम कर रहे हैं बंद हो याद करिए यह वही अर्विन केजरिवाल हैं जिनोंने सदन के अंदर कश्मीरी पंडितों के नरसंगार पर बने फिल्म पर जब सवाल उठा था तो ठहा के मार के हस रहे थे और कह रहे थे यह तो जूटी कहानी है किसी ने एक भी कश्मीरी पंडित का नरसंगार नह केजरिवाल आज अचानक जो हिंदू बनने की चेश्टा कर रहे हैं यह यू टर्न की पराकाश्टा है अगर सही मायने में देखा जाए तो केजरिवाल जी आप जब दिवाली की पूजा कर रहे थे ना तो मा लक्षमी भी और भगवान श्री गनेश भी यह जो आपने थी मनीश शिशोदिया ने जिस प्रकार मोटा माल शराब माफिया के माध्यम से कमाया है भगवान कभी माफ नहीं करेगी मा लक्षमी कभी माफ नहीं करेगी इस प्रकार जो शराब में घुटाले करते हैं और गरीबों के पैसों का गबन करते हैं जहां तक हिंदुस्तान का सवाल है अर्विंद के ज्रिवाल जी इसमें तो कोई शक नहीं कि हिंदुस्तान के उपर भारत के उपर मा लक्ष्मी और प्रभूश्री गनेश का महादेव और राम का आशिरवाद है तभी तो जो हिंदुस्तान आर्थिक रूप से ग्यारहवे स्थान पे था आज से एक एक एक रूप पूरे विश्व में पांचवे नंबर की अर्थशक्ती है पांचवे नंबर की एकॉनमी तोड़े इंडिया स्टाइन इन देखा जाए तो विश्व पतल कह रही है कि विश्व भी अगर रेसेशन में चला जाए और संभावना है कि विश्व रेसेशन में चला जाए ग्लोबल रेसेशन हो जाए किन्तु लक्ष्मी और गनेश जी की कृपा और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के उपर जो इनकी कृपा है और उनका जो परिश्रम है उसके कारण भारत वर्श कभी भी रेसेशन में नहीं जाएगा निरंतर अपने परिश्रम के कारण निरंतर अपने साधना के कारण हमारे प्रधान मंत्री जी के उपर मालक्ष्मी प्रभु गनेश भगवान शीराम महादेव की कृपा है और तभी आज भारत वर्श आगे बढ़ रहा है जहां तक दिल्ली की अर्थ विव नहीं है आठ लाग रुपे का स्प्रे बनाते हैं पूसा इंस्टिट्यूट में और 24 करोड रुपे हो स्प्रे के एडवर्टाइजमेंट में खर्चा करते हैं उसके प्रचार प्रशार में खर्च करते हैं और आप फिक्रा लक्ष्मी गनेश जी पे फोड़ देते हैं कि हम जादा एडवर्टाइजमेंट यह जो अर्थनीति आपने अपनाया है केज्रिवाल जी इसे आपको ठीक करना होगा बहुत बहुत धन्यवाद कोई प्रश्न हो तो पूछे कोई बात नहीं यह उनके पार्टी का आंतरिक विशय है खरगे जी आज यह कॉंग्रेस पार्टी के अध्यक्ष बने है मगर आज भी हमने तस्वीरों में देखा एक तरफ सुनिया जी और एक तरफ राहुल गांधी जी बैठे थे खरगे जी had no leeway दोनों तरफ परिवार बैठा हुआ है और है तो उनका आंतरिक विशय मगर मैं तो इस पे कोई टिपणी करना नहीं चाहूँगा मगर खरगे जी ने तो खुद ही कहा था कि अगर हम बकराईद में बचेंगे तो हम मुहर्रम में नाचेंगे तो अब देखत हैं हिमाचल और गुजरात के चुनाव आ रहे हैं कहीं ऐसा तो नहीं है कि कांग्रेस पार्टी को बली का बकरा गुजरात और हिमाचल के चुनाव का मिल गया हो और खडगे जी को जिसको अंग्रेजी में कहते हैं स्केप गोट के रूप में इस्तेमाल किया जाए उनको एक